इस लिए सुप्रीम कोट कभी-कभी बहुत भ्यानक फैसला सुना देती है जबकि आपको लगता है कि इतना खतरनाक क्यों सुना दी लेकिन उसको पता हुए कि अगर हमने नहीं सुनाएंगे ति यह आगे जाके क्या बन जाएगा? कानून बन जाएगा जबकि आपको लगता है कि इतना खतरना क्यों सुना दी लेकिन उसको पता है कि अगर हम नहीं सुनाएंगे तो यह आगे जागे क्या बन जाएगा कानून बन जाएगा कानून है जैसे दिल्ली में एक मैटर हुआ था बहुत बड़ी बिल्डिंग है 40 तल तुम ऐसा ही पार्क इससे सो गुना जादे बड़ा पार्क बनाओ, तो अगले दिन दिल्ली के बिल्डर हरे एक पार्क को कब जाना चालू करते सो, कुछ पैसा देते सो, बिल्डिंक बनाया, हो गया, पशासत तले की बिल्डिंग खड़ा कर दिये, जब तक उतीन साल तक मुकदमा चलेगा इधर बिल्डिंग बन रही है, बन के तक या, उसका वकील क्या कहेग बिल्डर का वकीर, मिलोड, हमारे बिल्डर से गलती हो गई, करोड़ो रुपए लगा के साथ तल्ले की बिल्डिंग खड़ा कर दिये, 2020 का मैटर याद कीजिए, ऐसा ही एक मुकदमा आया था, और आपने कहा था, कि पार्क के जगा बना दिये, चलो तुम्हारा पैसा लॉस ह हुआ, एक काम करो, तुम इससे सो गुना बड़ा पार्क बनाओ, तो महराज आप ही का न्यायले अभी लेक होता है, वो एक रेकॉर्ड के तरह यूज होता है, हमारे भी बिल्डर के साथ ना इनसाथ ही क्यों, अगर उसके साथ ऐसा, तो मेरे साथ ऐसा, दिल्ली का सारा पा आटम कर देगा, इसलिए एक डम हाथ डिसीजन लेता है, एक डम हाथ डिसीजन, अवका कर दो